क्या महाराष्ट्र के राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी के एक बयान के बाद महाराष्ट्र में मराठी और गैर मराठी का मुद्दा एक बार फिर गरमाने वाला है? क्या इसी बहाने महाराष्ट्र की सियासत में हाशिए पर आ गए राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे को फिर उसी तरह की सियासत करने का एक मौका मिल गया है जो ठाकरे परिवार सालों से करता रहा है? ऐसा कयास महाराष्ट्र में उठे नए बवाल को देखते हुए लगाया जा रहा है, जो राज्यपाल कोश्यारी के बयान के बाद शुरू हुआ। दरअसल राज्यपाल ने 29 जुलाई को मुंबई के अंधेरी में एक कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कहा, मारवाड़ी, Gujarati जहां भी जाते हैं, अस्पताल, स्कूल आदि बनवाकर जगह के विकास में योगदान करते हैं। अगर महाराष्ट्र से गुजरातियों और राजस्थानियों को हटा दिया जाता है तो महाराष्ट्र के पास कोई पैसा नहीं बचेगा और मुंबई को भारत की आर्थिक राजधानी नहीं कहा जाएगा।
कि भाई महाराष्ट्र में विशेष करके मुंबई, ठाणे, यहाँ से गुजरातियों को निकाल दो और राजस्थानियों को निकाल दो तो तुम्हारे यहाँ कोई पैसे बचेगा ही नहीं। ये राजधानी जो है, जो कहलाती है आर्थिक राजधानी, आर्थिक राजधानी कहलाएगी नहीं।
हालांकि बाद में राज्यपाल ने अपने इस बयान को लेकर सफाई दे दी, लेकिन तब तक उद्धव ठाकरे ने इस बयान को लपक लिया। कोश्यारी के बयान पर उद्धव ठाकरे ने तीखा हमला किया और कहा कि राज्यपाल ने मराठियों का अपमान किया है। उन्होंने राज्यपाल से माफी मांगने की भी मांग की और कहा कि उन्हें अपने पद का सम्मान करना चाहिए। आवेश में उद्धव ने राज्यपाल पर आपत्तिजनक बयान भी दे दिया, जिसे लेकर वे भी इस मामले में घिर गए। हालांकि आमतौर पर उद्धव के धुर विरोधी माने जाने वाले महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना के अध्यक्ष राज ठाकरे भी इस मुद्दे पर उद्धव के साथ सुर मिलाते दिखे। उन्होंने भी राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी को निशाने पर लेते हुए कहा कि मराठी लोगों को मूर्ख मत बनाओ, यदि आप महाराष्ट्र के इतिहास के बारे में नहीं जानते हैं तो इस बारे में बात न करें। राज्यपाल पर किए गए उद्धव ठाकरे के सियासी हमले को देखते हुए महाराष्ट्र की राजनीति के जानकार मानते हैं कि उद्धव वापस इस मुद्दे पर आ सकते हैं, क्योंकि बाला साहेब ठाकरे ने शिवसेना का निर्माण ही मराठी अस्मिता को लेकर किया था। उन्होंने अपनी पार्टी के जरिए मराठी मानुस का मुद्दा उठाया। उस समय नौकरियों का अभाव था और बाल ठाकरे का दावा था कि दक्षिण भारतीय लोग मराठियों की नौकरियां छीन रहे हैं। उन्होंने मराठी बोलने वाले स्थानीय लोगों को नौकरी में तरजीह दिए जाने की मांग को लेकर आंदोलन शुरू कर दिया था। जानकारों के मुताबिक उद्धव को लगता है कि एक बार फिर से मराठी अस्मिता का मुद्दा उठाकर वे राज्य की राजनीति में एक बार फिर चर्चा में आ सकते हैं, क्योंकि एक तरफ उद्धव ठाकरे के हाथ से राज्य की सत्ता निकल गई तो दूसरी तरफ शिवसेना भी उनके हाथ से जाती दिख रही है। विधायकों के बाद कई सांसद भी Eknath Shinde के खेमे में शामिल हो चुके हैं। जानकार मानते हैं कि ऐसी स्थिति में उद्धव को वापस राजनीति में अपना दमखम दिखाने के लिए यह मुद्दा मुफीद लग सकता है। TIMES NOW Navbharat digital की रिपोर्ट।
खबरों के पीछे की खबर पहुंचाते हैं हम, आपकी आवाज को मुद्दा बनाते हैं हम। TIMES NOW Navbharat को यूट्यूब पर लाइव देखिए, सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन जरूर दबाइए।